हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ Realme X2 और Poco X2। ये दोनों ही मोबाइल्स आपको मिलते हैं सत्रह हज़ार में। इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों मोबाइल्स में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो अगर आप एक मोबाइल खरीदने की सोच रहे हैं, आपका बजट है सत्रह हज़ार के आसपास, तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। पोको रेडमी का ही ब्रांड है और ये मोबाइल अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है। चलिए देखते हैं सत्रह हज़ार में Realme X2 के साथ आपको क्या-क्या मिलता है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले रखा हुआ मिलता है ये मिनी बॉक्स, जिसमें आपको अंदर की तरफ रखे हुए मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल और एक सिंपल कवर। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, जो मेरे पास है White कलर में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको एक डेटा केबल दी गई है। डेटा केबल की लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं और इसके साथ आपको ये टाइप सी केबल दी गई है, तो इस चीज़ में ये मोबाइल काफ़ी अच्छा है। आखिर में रखा हुआ मिलता है ये White कलर के अंदर काफ़ी हैवी चार्जर। अब दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलता है और एक तीस वाट का वूक चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है, जो कि एक बहुत अच्छा चार्जर है। तो दोस्तों ये सारा सामान आपको मिलता है Realme X2 के साथ सत्रह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी अच्छा ही सामान है, डेटा केबल भी काफ़ी अच्छी है और चार्जर भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है। चलिए देखते हैं अगर आप इतने ही पैसे Poco X2 पे खर्च करते हैं तो आपको कितना फ़र्क मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं Poco X2 को, इसमें सबसे पहले रखा हुआ मिलता है ये मिनी बॉक्स, जिसमें आपको पीछे की तरफ लगा हुआ मिलता है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिलते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, एक दिया गया है नॉर्मल क्वालिटी के अंदर कवर, जैसा आपको Realme X2 के साथ मिल जाता है। इसके बाद मिलता है मोबाइल, जो मेरे पास है Red कलर में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको एक डेटा केबल दी गई है, जिसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत अच्छी है Realme X2 की केबल की तरह, और इसके साथ भी ये टाइप सी केबल है, तो इस चीज़ में दोनों अच्छे हैं। आखिर में रखा हुआ मिलता है ये White कलर के अंदर काफ़ी हैवी चार्जर। दोस्तों इसके अंदर भी आपको फास्ट चार्जर बहुत अच्छी क्वालिटी के अंदर ही मिलता है और इसके साथ दिया गया है सत्ताईस वाट का फास्ट चार्जर। तो दोस्तों दोनों मोबाइल्स के साथ आपको चार्जर बहुत अच्छा ही मिल जाता है। तो ये सारा सामान आपको मिलता है Poco X2 के साथ सत्रह हज़ार में। अब देखा जाए तो दोनों मोबाइल्स के साथ आपको लगभग एक जैसा ही सामान मिलता है, चार्जर भी दोनों में अच्छा है और डेटा केबल भी दोनों में टाइप सी केबल बहुत अच्छी क्वालिटी में मिलती है। तो इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स अच्छे हैं। चलिए बात कर लेते हैं अब डिज़ाइन के बारे में। तो दोस्तों डिज़ाइन इन दोनों ही मोबाइल्स में मिलता है बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी, लाइट की रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं दोनों में बहुत अच्छी लग रही है। दोनों के अंदर आपको ग्लास लुक मिलता है, गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन भी दी गई है, तो स्क्रैचेस की प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलती। बस कलर का फ़र्क है, ये आपकी पसंद की बात है कि आपको किसका कलर ज़्यादा अच्छा लग रहा है, White कलर Realme X2 का या फिर Red कलर Poco X2 का। डिज़ाइन बस ये आपकी पसंद की बात है, वैसे क्वालिटी में दोनों मोबाइल्स बहुत अच्छे हैं। बाकी दोस्तों बात करें कैमरे के बारे में, तो Poco X2 में एक सर्कल टाइप के डिज़ाइन में बीच में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है चौंसठ मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट में इसमें आपको दो कैमरे दिए गए हैं, बीस प्लस दो। कैमरे की परफॉर्मेंस इस मोबाइल में आपको बहुत अच्छी मिलती है। वहीं दूसरी तरफ Realme X2 के अंदर भी आपको पीछे की तरफ लेफ्ट साइड पर चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है चौंसठ मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के।
फ्रंट कैमरा है बत्तीस मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस दोनों ही मोबाइल्स में आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया मिलती है। वो इसलिए क्योंकि इन दोनों मोबाइल्स की कीमत भी बहुत ज़्यादा है, तो आपको कैमरा भी दोनों मोबाइल्स के अंदर काफ़ी अच्छा ही मिल जाता है। कैमरे के अंदर भी ये दोनों अच्छे हैं। आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। मुझे इन दोनों मोबाइल्स में डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आया Poco X2 का। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो Realme X2 के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ मिलता है 6.4 इंचेस के आसपास, लेकिन इसमें आपको दी गई है एक एमोलेड डिस्प्ले। वहीं दूसरी तरफ डिस्प्ले साइज़ आपको ज़्यादा मिलता है Poco X2 में 6.67 इंचेस के आसपास डिस्प्ले मिलती है, लेकिन इसमें आपको IPS display मिलती है, तो क्वालिटी में डिस्प्ले में Realme X2 ज़्यादा अच्छा है। यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है। आप ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको दोनों ही मोबाइल्स में सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोनों में आपको ऐप ड्रॉअर दिया गया है, लेकिन Poco X2 में आपको एक खूबी और ज़्यादा अच्छी ये मिलती है, इसमें आपको 120 ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट की डिस्प्ले दी गई है। तो इसके अंदर जो आपको स्मूथनेस मिलती है यूज़ करने में वो बहुत ज़्यादा अच्छी है Realme X2 से। वैसे तो दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको यूज़र इंटरफेस बहुत अच्छा ही दिया गया है, नॉर्मल है इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स, लेकिन यूज़ करने में ज़्यादा अच्छा लग रहा है Poco X2 क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्मूथ है। ये चीज़ मुझे इस मोबाइल की ज़्यादा पसंद आई। दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। नॉच वाली डिस्प्ले आपको मिलती है वही कॉमन X2 के अंदर Realme के, वहीं दूसरी तरफ Poco X2 में आपको डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा दिया गया है जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और ये डिज़ाइन इसकी डिस्प्ले का काफ़ी बढ़िया है। तो दोस्तों डिस्प्ले के डिज़ाइन के अंदर और डिस्प्ले के साइज़ के अंदर और ज़्यादा अच्छी रिफ्रेश रेट वाली डिस्प्ले आपको Poco X2 में मिलती है। ये तीन खूबियाँ हैं इसकी डिस्प्ले में। Realme X2 के अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी जो मिलती है, जो कलर्स मिलते हैं वो Poco X2 से ज़्यादा अच्छे हैं। तो डिस्प्ले के कलर्स के अंदर तो Realme X2 अच्छा है, बाकी साइज़ के अंदर, डिज़ाइन में और रिफ्रेश रेट के अंदर आपको Realme X2 से ज़्यादा अच्छा मिलता है Poco X2। Left side से आप देखेंगे दोनों में सिम की ट्रे दी गई है, लेकिन पोको के X2 में ये कमी है, इसमें आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ नहीं लगा सकते। ये इस मोबाइल की सबसे बड़ी कमी है। लेकिन Realme X2 में ऐसा नहीं है, इसमें आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। Realme में वॉल्यूम के बटन्स भी आपको लेफ्ट साइड पर ही मिलते हैं। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। साइडों से डिज़ाइन सिल्वर कलर में है Realme X2 का, जो और ज़्यादा अच्छा लगता है। राइट साइड से आप देखेंगे तो पावर के बटन्स। दोस्तों पोको के X2 में आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर पावर के बटन के अंदर ही दिया गया है, इसमें आपको डिस्प्ले के अंदर नहीं मिलता। आप इसको प्रेस करते हैं तो ये अनलॉक हो जाता है, लेकिन Realme X2 में डिस्प्ले के अंदर दिया गया है, जो Realme X2 की ज़्यादा अच्छी चीज़ है। ऊपर की तरफ आपको IR blaster मिलता है जिससे आपका MI remote काम करता है, वो आपको पोको के X2 के अंदर ही दिया गया है। एंड्रॉइड का पाई वर्जन मिल जाता है आपको Realme X2 में, और Poco X2 में आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है एंड्रॉइड 10। रिसेंट एप्लीकेशन की विंडोज़ आप देख सकते हैं Poco X2 में थोड़ी छोटी दी गई हैं, लेकिन Realme के X2 में प्रॉपर बड़ी मिल जाती हैं। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो Realme X2 के अंदर आपको बैटरी दी गई है चार हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप इस मोबाइल में आपको आराम से मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ Poco X2 के अंदर आपको बैटरी दी गई है चार हज़ार पाँच सौ एम एच की। इस मोबाइल के अंदर भी आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर ये दोनों मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको प्रोसेसर भी एक जैसे ही मिलता है, स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी जी।
अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ है, आपको गेम वगैरह खेलना पसंद है, तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। प्रोसेसर के अंदर भी ये दोनों मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ और कमियाँ आपको मिलती हैं दोनों मोबाइल्स में। एक चीज़ का और फ़र्क है, Realme X2 में आपको सत्रह हज़ार में मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज, लेकिन पोको के X2 में आपको इसी कीमत में मिलती है छः जी बी की रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो वो आपको ज़्यादा मिल जाती है Poco X2 में रैम भी और स्टोरेज भी। चलिए बात कर लेते हैं अब सबसे मेन चीज़, आपको इन दोनों में से फिर भी कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। देखिए दोस्तों, इन सब में सबसे पहले मैटर ये करता है कि आपको किस कंपनी के ऊपर ज़्यादा भरोसा है, Realme पे या फिर पोको पे, जो कि एक Redmi का ही ब्रांड है। इसके बाद आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो देखिए, अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले की क्वालिटी तो, तो आप Realme X2 लीजिएगा। कलर्स के अंदर इसमें आपको डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी मिल जाती है, लेकिन Poco X2 के अंदर आपको डिस्प्ले का साइज़, डिज़ाइन और स्मूथनेस ज़्यादा अच्छी मिलती है। तो इन तीन चीज़ों के लिए आप डिस्प्ले के मैटर में Poco X2 खरीदिएगा। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, तो डिज़ाइन ये आपकी पसंद की बात है। हो सकता है आपको Poco X2 अच्छा लग रहा है या फिर Realme X2, आप दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं। डिज़ाइन की क्वालिटी में दोनों अच्छे हैं, प्रोसेसर भी दोनों में आपको एक जैसा ही मिल जाता है। इस चीज़ के लिए भी आप कोई सा भी खरीद सकते हैं, हैवी यूज़ में दिक्कत नहीं होगी। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा और बैटरी, तो भी आप दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं। लगभग दोनों ही मोबाइल्स आपको एक जैसे ही मिलते हैं। तो दोस्तों देखा जाए तो ये दोनों ही मोबाइल्स लगभग एक जैसे ही हैं हर चीज़ में, और ये दोनों ही बहुत ज़्यादा अच्छे हैं क्योंकि इनकी कीमत भी काफ़ी ज़्यादा है, सत्रह हज़ार। तो चार खूबियाँ तो दोनों ही मोबाइल्स में हैं, अच्छा डिज़ाइन, अच्छा कैमरा, अच्छी बैटरी और अच्छा प्रोसेसर। लेकिन इन चार चीज़ों के अलावा Realme X2 में आपको दो चीज़ अच्छी मिलती हैं, डिस्प्ले के कलर्स और डिस्प्ले के अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर। वहीं दूसरी तरफ Poco X2 के अंदर आपको तीन खूबियाँ मिल जाती हैं। एक तो इसके डिस्प्ले का डिज़ाइन अच्छा है, नॉच वाला डिज़ाइन नहीं है जो अक्सर आपको सभी मोबाइल्स में देखने को मिल जाता है। दूसरा, इसके अंदर आपको डिस्प्ले की स्मूथनेस बहुत अच्छी दी गई है। तीसरा, इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज ज़्यादा मिल जाती है। तो ज़्यादा खास फ़र्क नहीं है इन दोनों मोबाइल्स में, बस सबसे पहले मैटर यही करता है कि आपको किस कंपनी के ऊपर ज़्यादा भरोसा है। आप जिस कंपनी के साथ सेटिस्फाइड हो आप वो मोबाइल ले सकते हैं जिस पर आपको ज़्यादा भरोसा हो। और आप इन दोनों में से कोई सा भी खरीदें आपको प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि कीमत की दोनों की ही बहुत ज़्यादा है। दोनों मोबाइल्स बहुत अच्छे हैं। बाकी दोस्तों, मुझे नॉच वाली डिस्प्ले से ज़्यादा पंच होल कैमरा ज़्यादा अच्छा लगता है डिस्प्ले के अंदर, इस वजह से मुझे डिस्प्ले का डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा होने की वजह से Poco X2 ज़्यादा पसंद आया। आप मुझे बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा पसंद आया, ये चीज़ आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ जो ये घंटी का निशान है उसे भी दबा दिएगा ताकि नई कंपैरिजन की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।